वेलकम बाक तू अन्नादर वीडियो आज हम बनाने वाले हैं यामी चीजी वाइट सॉस सिजलर के लिए तो फिर्स ओफॉल बड़े से एक वैसल में फोर टेबल स्पून अमूल सॉल्टेड बटर डालेंगे उसके उपर टू टेबल स्पून कॉन फ्लार डालेंगे फिर उसे अच्छे से मिक्स कीजिए नेक्स स्टेप फिर हम डालेंगे टू टेबल स्पून मैदा और उसको भी अच्छे से मिक्स कीजिए मिक्स करते करते जब उसका शेड गोल्डन कलर होता है हम उसमें डालेंगे एक लीटर दूद फिर आप विसकर से उसे धीरे से विक्स कीजिए और देखिए कि कोई लंप्स उसमें ना रहे इसके बाद आप पुझेए चार माजिक मागी क्यूब्स मसाला के और फिर आप उस मिक्षर में डाल तीजिए और फिर से उन सब को अच्छे से मिक्स कीजिए और मेक्शर कि उसमें कोई भी लंप्स ना हो उसके बाद स्वाट के बराबर आप अपना सॉल्ट डाल सकते ये होने के बाद आपको चाहिए हाफ टे स्पून ओफ ब्लाक पेपर पाउडर इसको अच्छे से मिक्स कीजिए ये मिक्स करने के बाद आपको चाहिए ये वन पी स्पून ओफ ओरीगानो पाउडर उसे डाल के आप अभी चीस कटाएं और देन वन बिक बॉल अफ गेटर चीज आप स्लोली आपके वैसल में शिफ्ट कीजिए make sure कि आप बहुत अच्छे से उसे मिक्स की करेंगे क्योंकि you don't want any lumps in the sauce so उसे अच्छे से मिक्स कीजिए and continuously कीजिए क्योंकि वहाँ साइड के वैसल में भी चिपक सकता है ये होने के बाद आपका कार्लिक प्रेट सीजनिंग एक ती स्पून डालिए इसके बाद हमें चाहिए 3 और 4 टेबल स्पून अफ फ्रेश मिल्क उसे भी अच्छे से वैसल में मिक्स करिए फिर दो ग्लास पानी और वैसे ही हमने फिनिश कर दिया हमारा वाइट सॉस रेसिपी और आप इस वाइट सॉस को अपने पास्ता में या सिजलर में या स्पगेटी में भी डाल सकते हैं hope you enjoyed the video today let me know down in the comments कि आपने किसके लिए ये बनाया make sure to like, share, follow and subscribe only on Katwa Kitchen see you next time